देश भर में आज ईद का त्योहार धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। रात भर बाजारों में रौनक रही और लोगों ने सेवई कपड़ों की खरीदारी की है और सुबह मस्जिदों में नमाज के लिए पहुँचे। देश के तमाम शहरों में लोग ईद की नमाज अदा कर रहे हैं और सुख शांति के साथ तरक्की की दुआ मांग रहे हैं। आम लोगों के साथ राजनीतिक जगत के दिग्गज भी इस ईद का जश्न धूमधाम के साथ मना रहे हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और congress अध्यक्ष राहुल गांधी ने देशवासियों को ईद की शुभकामनाएँ दी हैं। राष्ट्रपति कोविंद ने Twitter पर लिखा है कि सभी देशवासियों, खास तौर से देश और विदेश के हमारे मुस्लिम भाइयों और बहनों को ईद मुबारक। रमजान के महीने के समापन का यह त्योहार परोपकार और भाईचारे की भावना में हमारे विश्वास को मजबूत बनाता है। यह शुभ दिन हम सब के परिवारों में खुशियां, शांति और समृद्धि लाए। आपको बता दें कि आज पूरे देश में धूमधाम से ईद का त्योहार मनाया जा रहा है और इसी बीच राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट करके सभी देशवासियों को ईद की शुभकामनाएँ दी हैं और साथ ही congress अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी ट्वीट करके सभी देशवासियों को इस त्योहार पर शुभकामनाएँ दी हैं और साथ ही सुख शांति की मनोकामना मांगी है। आपको बता दें कि इस मौके पर बाजारों में रौनक देखी जा रही है, धूमधाम से पूरे देश में ईद मनाई जा रही है और ये ईद, ऐसा कहा रामनाथ कोविंद ने कि भाईचारे का संदेश देती है।